सब्सक्राइब करिए हमारा channel SM STUDY GURU और लेटेस्ट वीडियो नोटिफिकेशन के लिए इस बेल आइकन को दबाएं।
जय हिंद friends, I am Shubham, welcome to my YouTube channel SM STUDY GURU. जी हाँ दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं यूपी दरोगा भर्ती 2021 के बारे में। इसके प्रीवियस ईयर प्रीवियस ईयर के पेपर के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, जो 19 दिसंबर 2017 को थर्ड पाली में परीक्षा हुई थी। इसके मूलविधि संविधान के पूरे 40 क्वेश्चन का संपूर्ण पूर्णतः विश्लेषण करने वाले हैं। हर एक क्वेश्चन का पोस्टमार्टम करेंगे और देखेंगे। और 40 क्वेश्चन कहने के लिए 40 क्वेश्चन है, लेकिन कम से कम यहाँ पर 100 क्वेश्चंस कवर किए जाएंगे इस वीडियो में। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। अगर इस पर अच्छा रिस्पॉन्स आया तो हम नेक्स्ट इसके पार्ट टू पार्ट बनाते रहेंगे। और आपका जो परीक्षा प्रस्तावित है 20 अक्टूबर में परीक्षा प्रस्तावित है, तो काफ़ी कम दिन बचे हैं। अपनी तैयारी को बहुत ही अच्छे से एनालाइज करिए, चेक करिए। अगर इस वाले पेपर में आप 25 से ज़्यादा क्वेश्चन कर पा रहे हैं, इसका मतलब है कि आपकी तैयारी बहुत ही अच्छी चल रही है। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज का अपना पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, क्वेश्चन नंबर 41 देखते हैं क्या बोल रहा है। महिलाओं के खिलाफ हिंसा उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस दुनिया भर में हर साल कब मनाया जाता है? तो यहाँ से देखिए, विश्व में अंतर्राष्ट्रीय महिला उन्मूलन दिवस के रूप में हर वर्ष 25 नवंबर 25 नवंबर को मनाया जाता है। इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य पूरे विश्व में महिलाओं के खिलाफ हो रही हिंसा के प्रति लोगों को जागरूक करना। तो यहाँ पर जो मनाया जाता है वो 25 नवंबर को मनाया जाता है। अगर यही हम लोग बात कर लें अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस, तो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है 8 मार्च को, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, 42 नंबर। यहाँ बोल रहा है निम्नलिखित में से उच्चतम से निम्नतम पद को बताना है कि सबसे ऊंचे पद से लेकर सबसे नीचे पद कौन सा है। तो इन चारों में से देखिए कैबिनेट सचिव, कलेक्टर, संभागीय आयुक्त और प्रमुख सचिव। तो सबसे ऊपर कौन सा होता है? सबसे ऊपर होता है आपका कैबिनेट सचिव। मान लीजिए यहाँ आ जाएगा कैबिनेट सचिव, कैबिनेट सचिव से नीचे हो जाएगा प्रमुख सचिव। तो देखिए कैबिनेट सचिव है ए, उसके बाद आ जाएगा प्रमुख सचिव मतलब डी, उसके बाद देखिए कौन सा आ जाएगा, उसके बाद आ जाएगा संभागीय आयुक्त मतलब सी, और सबसे नीचे आ जाएगा बी मतलब कलेक्टर। तो देखिए ए, डी, सी और बी। तो ए डी सी बी देखिए किस ऑप्शन में है, ऑप्शन बी यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए डी सी बी। सही सीक्वेंस हो जाएगा ऊंचे पद से उच्चतम से निम्नतम पद की ओर। 43 नंबर देखिए क्या बोल रहा है, भारतीय वायुसेना का वह एकमात्र अधिकारी कौन सा है जिसे फील्ड मार्शल की पदवी के बराबर 5 सितारा श्रेणी पर पदोन्नत किया गया था? तो देखिए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, इसका सही हो जा-, आंसर हो जाएगा अर्जन सिंह। देखिए अर्जन सिंह जो हैं ये वायुसेना के एकमात्र ऐसे अधिकारी हैं जिन्हें 2002 में 2002 में, सन 2002 में फील्ड मार्शल की पदवी के बराबर 5 सितारा श्रेणी में पदोन्नत किया गया था। और यही जो अर्जन सिंह है, जो अपना 1965 का भारत पाकिस्तान का जो युद्ध हुआ था, उस दौरान भारत की जो वायुसेना थी, इंडियन एयरफोर्स थी, उसका इन्होंने नेतृत्व भी किया था। और यही अर्जन सिंह उन्नीस सौ पैंसठ, उन्नीस सौ नवासी से 90 के बीच में दिल्ली के उपराज्यपाल भी रह चुके हैं। तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। इसको आप लोग एक अगला क्वेश्चन देखते हैं। भगत सिंह और उनके मित्रों को किस मामले में गिरफ्तार किया गया था? देखिए ऑप्शंस क्या है, सेंट्रल असेंबली बमकांड, डलहौजी स्क्वायर बमकांड, कैक्सटन हॉल में गोली चलाना या फिर अंग्रेज अफसर जैक्सन को गोली मारना। तो देखिए भगत सिंह का जो संबंध है वो किससे है? तो भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त, बटुकेश्वर दत्त और भगत सिंह ने मिलकर आठ अप्रैल, 8 अप्रैल 1929 को केंद्रीय विधानसभा दिल्ली में बम फेंक दिया था। एक प्रतिकूल विधेयक के विरोध में बम फेंक दिया था। इसी घटना को सेंट्रल असेंबली बम कांड कहा जाता है। इसमें भगत सिंह और उनके दोस्तों को गिरफ्तार कर लिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 45 नंबर। यहाँ बोल रहा है 1973 के किस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने अपने पिछले फैसले को दुरुस्त किया और कहा कि प्रस्तावना संविधान का एक हिस्सा है। तो आपको बताना है ये कौन सा कांड था। तो देखिए सर्वोच्च न्यायालय ने, सर्वोच्च न्यायालय ने प्रस्तावना, प्रस्तावना को भारतीय संविधान की मौलिक संरचना का भाग स्वीकार किया है और कहा है कि प्रस्तावना जो है वो भारत के संविधान का एक हिस्सा है। तो ये आपका कहा गया केशवानंद, केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य, ये कौन सा 1973, 1973, इसमें ये कहा गया है कि जो प्रस्तावना है वो संविधान का एक हिस्सा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भूकंप की तीव्रता मापने वाला यंत्र पैमाना कौन सा है? तो यहाँ से देखिए एक तो रिक्टर पैमाना और दूसरा हो जाएगा आपका यहाँ पे मरकारी, यहाँ से देखिए मेनकैली ये पैमाना। तो ए और सी ये दोनों, दोनों इसके आंसर्स हो सकते हैं। तो यहाँ पर ये कॉन्ट्राडिक्ट है दो। तो यहाँ पर अगर हम लोग बात करें कि भूकंप का जो रिक्टर पैमाना है इसकी आविष्कार किसने किया था, तो चार्ल्स एफ रिक्टर ने, चार्ल्स एफ रिक्टर ने 1935 में इसकी आविष्कार किया था रिक्टर पैमाने का। तो यहाँ से दोनों आंसर आपके सही हैं। यहाँ पर जब यूपीएसआई के जो वो आई थी उसमें ये क्वेश्चन कॉन्ट्रडिक्ट था क्योंकि इसका मैनकेरी पैमाना और रिक्टर पैमाना इसके दोनों आंसर सही थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत के संविधान में उल्लिखित निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार मानव अधिकारों की सार्वभौम घोषणा में उल्लिखित नहीं है? तो यहाँ से देखिए 10 दिसंबर 10 दिसंबर 1948 को 1948 को मानव अधिकारों की सार्वभौम घोषणा अंगीकार की गई थी। कुल, इसमें कुल 30 अनुच्छेद हैं, 30 अनुच्छेद हैं। देखिए समान नागरिक संहिता, ये आपका अनुच्छेद कौन सा हो जाएगा? ये अनुच्छेद हो जाएगा आपका 44। और जंगलों का संरक्षण, सुधार और सुरक्षा, ये हो जाएगा 48 का का। तो यहाँ से ये दोनों, दोनों यहाँ पर इनका उल्लेख नहीं है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए और बी दोनों, इन दोनों का उल्लेख इसमें नहीं है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए और बी दोनों, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए अगला क्वेश्चन क्या बोला है, निम्नलिखित में से किस देश ने वर्ष 2016 में अपनी मानव युक्त अंतरिक्ष उड़ान सेंजो 11 को लॉन्च किया है? तो इसको आपको आंसर बताना है कि सेंजो 11 जो लॉन्च हुई है वो किसके द्वारा लॉन्च की गई है। तो ये देखिए करंट का क्वेश्चन था उस टाइम के, ये करी गई थी 17 अक्टूबर 2016 को, और किस देश के द्वारा हुआ था? तो इसका लॉन्चिंग हुई थी चीन के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा संघ सूची का हिस्सा नहीं है? तो देखिए सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं जो तीन सूचियां हैं, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। तो इनका ये कौन सी अनुसूची में है? अनुसूची सेवेंथ, सेवेंथ अनुसूची में इसका वर्णन आपको देखने को मिलेगा। संघ सूची क्या है? संघ सूची वो सूची है जिसमें केवल और केवल केंद्र सरकार कानून बना सकती है। इसके अंतर्गत देखिए कौन कौन से आते हैं। इसके अंतर्गत आता है आपका रक्षा, बैंकिंग, रेलवे, इसके अंदर और भी काफी आते हैं। इसके अंदर टोटल अभी वर्तमान में 100 विषय इसमें है संघ सूची में। अगर हम लोग बात कर लें राज्य सूची की, तो राज्य सूची का मतलब है केवल राज्य सरकार उसमें हस्तक्षेप कर सकती है, कानून बना सकती है, जैसे कि कृषि हो गया, पुलिस हो गया, भूमि हो गया, शराब हो गया। इसमें क्या है, ये सिर्फ और सिर्फ राज्य सूची के अंतर्गत आता है। इसमें अभी कितने हैं? इसमें इकसठ, इकसठ विषय हैं। और प्रारंभ में कितने थे? छियासठ विषय थे। और ऊपर अभी हम लोग बात किए थे संघ सूची में, तो संघ सूची में प्रारंभ में थे संतानवे। अब हम लोग बात कर लेते हैं समवर्ती सूची। समवर्ती सूची क्या होता है? समवर्ती सूची वो सूची होती है जिसमें केंद्र और राज्य दोनों लोग हस्तक्षेप कर सकते हैं, दोनों लोग कानून बना, बना सकते हैं। तो देखिए उसमें क्या क्या हो जाएगा, शिक्षा हो जाएगा, व्यापार हो जाएगा, जंगल हो जाएंगे, कानून हो जाएगा, चिकित्सा हो जाएगा। तो इसमें क्या है कि ये सब चीज़ें जो है वो केंद्र और राज्य दोनों लोग हस्तक्षेप कर सकते हैं। इसमें टोटल कितने हैं? इसमें टोटल बावन विषय हैं और पहले कितने थे? सैंतालीस। तो यहाँ से क्वेश्चन देखते हैं, संघ सूची का हिस्सा है तो संघ सूची का क्या बताया थे? केवल और केवल केंद्र सरकार के लिए है। तो यहाँ से देखिए, यहाँ से क्या हो जाएगा, देखिए कानून, चिकित्सा और ये, ये, ये आपका हो जाएगा समवर्ती सूची का, खाद्य अधिनियमों का। यहाँ से देखिए औद्योगिक संघ के कर्मचारियों से संबंधित विवाद, यहाँ से हो जाएगा ऑप्शन डी, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 49 का ऑप्शन डी। इस वाले केस में केवल और केवल संघ सूची ही इंटरफेयर कर पाएगी, तो 49 का हो जाएगा डी आंसर इसका करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ से बोला भारत सरकार ने पशु चिकित्सा के उपयोग में डाइक्लोफेनाक दवा पर प्रतिबंध लगा दिया है, जिसकी वजह से भारतीय उपमहाद्वीप में किसकी संख्या में तेजी से गिरावट आई है। तो यहाँ से देखिए गिद्ध, मोर, बाघ या फिर गौरैया। तो इसका सही आंसर हो जाएगा गिद्ध। भारतीय उपमहाद्वीप के गिद्धों की संख्या में तेजी से गिरावट आई है। ये मालूम क्यों आई है? ये आई है पशुधन के जो शव होते हैं उनको खाने के बाद उनकी किडनी फेल हो जाती थी। किडनी फेल हो जाने की वजह से गिद्ध जो है मर जाते थे। इस वजह से यहाँ पर गिद्धों में काफी गिरावट देखने को मिली थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। बोल रहा है स्वचालित वर्षा सेंसर किस सिद्धांत पर काम करता है? किस सिद्धांत पर काम करता है? देखिए ऑप्शंस हैं कुल आंतरिक प्रतिबिंब, व्यवधान, अपवर्तन या फिर बिखराव। तो इसमें से देखिए इसको जो होता है स्व-, स्वचालित वर्षा सेंसर जो होता है वो कुल आंतरिक, कुल आंतरिक प्रतिबिंब या फिर अपवर्तन के, परावर्तन के सिद्धांत पर यह काम करता है। इसके और भी बहुत से एग्जाम्पल्स हैं, जैसे कि पानी की हवा में हवा के बुलबुले का चमकना, पानी के जो बुलबुले होते हैं उनको चमकना, हीरे की जगमगाहट या फिर ऑप्टिकल फाइबर, ये सभी कुल आंतरिक प्रतिबिंब या फिर कुल आंतरिक परावर्तन के उदाहरण हैं। तो जो आपका स्वचालित वर्षा सेंसर होता है ये भी इसी का उदाहरण है। तो यहाँ से 51 का ए आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला बात करते हैं 52 नंबर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है यहाँ पर, संयुक्त स्टॉक कंपनियों की लेखा परीक्षा होती है ताकि लाभ बढ़े, साख बढ़े, शेयर धारक संतुष्ट हो या फिर वैधानिक आवश्यकता पूरी हो। तो देखिए इसमें क्या होता है, लेखा परीक्षा का सबसे व्यापक अर्थ किसी व्यक्ति, संस्था, परियोजन इत्यादि का मूल्यांकन करना है। संयुक्त स्टॉक कंपनियों की लेखा परीक्षा यह सुनिश्चित करने के लिए की जाती है कि दी गई सूचना वैध या विश्वसनीय है या नहीं है। तो यहाँ से देखिए, यहाँ से सिर्फ और सिर्फ चार वैधानिक आवश्यकता पूरी हो। तो यहाँ से देखिए केवल और केवल चार किसमें है, केवल और केवल चार आपका है ऑप्शन बी में। तो यहाँ से आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट 53 क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहाँ से देखिए 53, भारतीय दंड संहिता की धाराएं तीन सौ उनसठ से 374 किन कृत्यों से संबंधित हैं? तो देखिए तीन सौ उनसठ से 374 किन कृत्यों से संबंधित हैं? तो यहाँ से देखिए यहाँ पर हो जाएगा आपका अपहरण, बहला फुसला कर भागा ले जाने वाले हैं, गुलामी और जबरन मजदूरी करना। ऑप्शन डी तीन सौ उनसठ से 374 के बीच में यही आते हैं। देखिए 307 जो आपका हत्या का प्रयास है ये आता है आपका 307 में, और 302 हत्या आती है आपकी 302 में। किसी की हत्या करना हो जाएगा 302 में, हत्या का प्रयास करना हो जाएगा 307, 307 में हो जाएगा हत्या का प्रयास और 302 में हो जाएगी हत्या करना। और बलात्कार सहित यौन अपराध ये आपका 375 में, और अगर बात कर लिया जाए अप्राकृतिक अपराध जो है वो है 377 में। तो यहाँ से देखिए ये 377 हो गया, ये 307 हो गया और ये 375 हो गया। हमसे पूछा तीन सौ उनसठ से 374 के बीच में, तो ऑप्शन डी, ऑप्शन डी बिल्कुल इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा भारत के संविधान में नागरिकों के मौलिक अधिकारों के तहत कहा गया था? तो यहाँ से देखिए 54 में, तो ये देखिए 54 का आर्टिकल जो 28 है, आर्टिकल 28, 28 के तहत क्या गया था, किसी भी शैक्षणिक संस्था में कोई भी धार्मिक निर्देश नहीं दिया जाएगा। किसी भी शैक्षणिक संस्था में कोई भी धार्मिक निर्देश नहीं दिया जाएगा। तो यहाँ से देखिए, यहाँ से क्या हो जाएगा, यहाँ से बोल रहा है किसी भी शैक्षणिक संस्थान में, चाहे वो सार्वजनिक हो, अल्पसंख्यक हो, संस्थान हो, कोई भी धार्मिक शिक्षण का प्रावधान नहीं होगा। तो सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन ए, ऑप्शन ए मतलब ऑप्शन सी। यहाँ आर्टिकल 28 में साफ साफ बोला जा चुका है कि किसी भी शैक्षणिक संस्था में कोई भी धार्मिक निर्देश नहीं दिया जाएगा। तो यहाँ से ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा। अगर हम लोग बात कर लें कि मौलिक अधिकार आर्टिकल के कहाँ से है, तो आर्टिकल 12 से 35 तक मौलिक अधिकार का वर्णन है। अगर बात करें कहाँ से लिए गए हैं, तो ये लिए गए हैं अमेरिका के संविधान से। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, 11,000 से अधिक और 25,000 से कम निवासियों के लिए एक शहरी केंद्र की किसके रूप में वर्गीकृत किया जाता है? देखिए ग्राम पंचायत, नगर पंचायत, नगर पालिका या फिर महापालिका। तो देखिए जिसकी जनसंख्या 11,000 से अधिक है और 25,000 से कम है तो वो हो जाता है आपका नगर पंचायत, नगर पंचायत। अब देखिए बात कर लेते हैं आपके चौहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे। चौहत्तरवां जो संविधान संशोधन अधिनियम हुआ था उन्नीस सौ बानवे, उसमें बारहवीं अनुसूची में, बारहवीं अनुसूची में शहरी और स्थानीय निकायों को संवैधानिक दर्जा दिया गया था। उसके बाद देखिए त्रिस्तरीय जो हमारी शहरी प्रशासन है उसमें देखिए नगर निगम हमारा शीर्ष निकाय है, नगर निगम जो हमारा है वो हमारा शीर्ष निकाय है। नगर निगम के बाद आता है नगर पालिका, नगर पालिका हमारा मध्यवर्ती निकाय है। और उसके बाद आता है नगर पंचायत, नगर पंचायती हमारा जो हमारा है वो संक्रमणकालीन निकाय है। तो जो हमारा इसका वर्णन किया गया है हमारा शहरी संविधान की जो संसूची है अनुसूची बारह में, बारह में शहरी और स्थानीय निकायों के संवैधानिक दर्जा प्राप्त किया था। तो यहाँ से इसका सही आंसर हो जाएगा नगर पंचायत। ग्यारह हजार से अधिक जनसंख्या है और पच्चीस हजार से कम है तो वो नगर पंचायत कहलाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर, विजयनगर, विजयनगर साम्राज्य का अंतिम शासक कौन था? तो यहाँ से देखिए विजयनगर साम्राज्य का जो अंतिम शासक था वो था श्रीरंग तृतीय। जो श्रीरंग तृतीय था ये अरविडु, अरविडु वंश से संबंधित था। कौन? श्रीरंग तृतीय, और विजयनगर साम्राज्य का अंतिम शासक भी था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सिंचाई के पानी में उर्वरक या रसायनों को मिलावट को क्या कहते हैं? तो देखिए सिंचाई के पानी में उर्वरक और इसको मिलाने को कहते हैं फर्टिगेशन। फर्टिगेशन क्या होता है? फर्टिगेशन होता है दो शब्दों से मिलकर बना है, फर्टिलाइजर और इरिगेशन। देखिए फर्टिलाइजर मतलब उर्वरक और इरिगेशन हो जाएगा मतलब इरी मतलब सिंचाई, इरिगेशन मतलब सिंचाई। तो देखिए फर्टिगेशन इसको बोलेंगे फर्टिगेशन। फर्टिगेशन क्या है? इसमें डिप, डिप सिस्टम होता है, ड्रिप, ड्रिप सिस्टम के माध्यम से उर्वरक को पौधे तक पहुंचाया जाता है। किसके साथ? जल के साथ। जल के साथ उर्वरक को पौधे तक पहुंचाया जाता है ड्रिप के माध्यम से। किसमें? फर्टिगेशन में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा 57 का सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक गांव तब श्रमदान घोषित होगा जब कम से कम प्रस्थित भूमि के कितना परसेंट निवासियों की लिखित रूप से मंजूरी प्राप्त हो जाए। तो देखिए ग्राम श्रमदान होगा, इसका विचार जो हुआ था उन्नीस सौ बानवे में, उन्नीस सौ बानवे में उत्तर प्रदेश में विनोबा भावे ने भूदान अभियान, भूदान अभियान के दौरान इसको वजूद में लाया गया था। किसके द्वारा लाया गया था? विनोबा भावे के द्वारा। और कब लाया गया था? उन्नीस सौ बावन में। अब हम लोग बात कर लेते हैं कि जब, जब कम से कम इक्यावन परसेंट भूमि के पचहत्तर परसेंट जो होते हैं निवासी, वो लिखित रूप से अगर मंजूरी दे देंगे तो वो है गांव ए, तब ग्रामदान घोषित हो जाएगा। तो यहाँ से देखिए इक्यावन परसेंट भूमि के पचहत्तर परसेंट लोग, देखिए इक्यावन और पचहत्तर किस ऑप्शन में है? इक्यावन और पचहत्तर आपका है ऑप्शन बी में। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर बात कर लेते हैं हम लोग कि खिलाड़ियों के पैर की बीमारी निम्नलिखित में से कौन सी वजह है? तो कौन सी वजह है? इसका सही आंसर हो जाएगा ट्राइकोफाइटन। ट्राइकोफाइटन यह जो है ये बीमारी है, ये कवक जनित, कवक जनित बीमारी है, जिससे क्या होता है, इसकी बीमारी की वजह से क्या होता है, इस जो एथलीट फुट हो जाता है, दांत खाज खुजली त्वचा आदि में संक्रमण हो जाता है। और सबसे ज़्यादा किसको प्रभावित करता है? तो ये प्रभावित करता है पैरों की त्वचा को प्रभावित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 60 बोल रहा है सुप्रीम कोर्ट ने किस कंपनी के खिलाफ उसकी एक कैंसर की दवा को पेटेंट खारिज कर दिया है, जिससे जीवन के लिए खतरनाक बीमारियों के लिए सस्ती दवाओं की उपलब्धता पर बल मिलेगा। तो देखिए जो भारतीय सर्वोच्च न्यायालय है उसने स्विट्जरलैंड की एक कंपनी थी, स्विट्जरलैंड की कंपनी निर्वोटिस, ये देखिए नेवो नेवार्टिस जो कंपनी है नेवार्टिस एगी, इसकी एक दवा थी गिलवेग, गिलवेग को पेटेंट को संबंधी इसको खारिज कर दिया है। इसको क्यों खारिज किया है? क्योंकि सस्ती दवाओं को, सस्ती दवाओं को उपलब्धता पर बल देना है। जो इसकी कीमत थी, जो इसने जो पेटेंट बनाने के लिए जो इसने दिया था खारिज हो गया है, उसकी जो कीमत थी वो लगभग एक लाख, एक लाख तीस हजार रुपये पर महीने का खर्चा था। जबकि जो हमारा भारत का जो जेनेरिक दवाएं हैं उसका सेम पैटर्न जो सेम हमारे पास है वो 9000, सिर्फ और सिर्फ 9000 रुपये में उपलब्ध है। तो यहाँ से देखिए कितना बड़ा डिफरेंस है, 1,30,000 और कहाँ 9000। अगर ये पेटेंट हो जाता तो फिर क्या कही जाती है, दवाएं काफ़ी महंगी हो जाती और जिससे जीवन के लिए खतरनाक बीमारियों के लिए सस्ती दवाओं का उपलब्धता नहीं हो पाती। तो यहाँ से बिल्कुल सही है, इसका सही आंसर हो जाएगा नोवार्टिस। नोवार्टिस ये है, ये स्विट्जरलैंड की दवा की कंपनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सूचना प्रौद्योगिकी आईटी नेटवर्क पर भेजे गए डेटा का एक असतत खंड है। तो यहाँ से देखिए ऑप्शंस हैं पैकेट, प्रोग्राम, बिट या फिर रजिस्टर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा पैकेट। देखिए पैकेट, नेटवर्किंग को एक पैकेट, एक बड़े संदेश का एक बहुत छोटा सा खंड है। क्या पैकेट, पैकेट क्या है, एक बहुत बड़े संदेश का एक छोटा सा खंड है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, निम्नलिखित संवैधानिक निकायों में से किसके पास कानून बनाने के मामले में सबसे कम अधिकार है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा विधान परिषद। विधान परिषद इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 63 नंबर। यहाँ पर बोल रहा है यदि एक नागरिक के लिए सूचना का अधिकार आरटीआई अधिनियम के तहत पहली अपील और दूसरी अपील के उपाय का इस्तेमाल समाप्त हो जाता है तो वह संविधान के अनुच्छेद किसके तहत उच्च न्यायालय में जा सकता है? तो देखिए आर्टिकल 226, इसका सही आंसर हो जाएगा आर्टिकल 226। इसके तहत क्या है कि मूल अधिकारों की रक्षा के लिए बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश प्रतिषेध और उत्प्रेषण एवं अधिकार पृच्छा संबंधी रिट निकालने का अधिकार है, किंतु यही उच्च न्यायालय में केवल मूल अधिकार के लिए राज रिट जारी कर सकता है। तो कौन? 226। अगर हमारे लिए मान लीजिए अगर हमारे आरटीआई जो हमने अधिनियम के तहत पहली अपील और दूसरी अपील का उपाय इस्तेमाल समाप्त हो जाता है तो वह संविधान के 226 के तहत उच्च न्यायालय में जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या बोल रहा है 64 नंबर, इस यातायात संकेत का क्या मतलब है? जो इस टाइप का संकेत दे रखा है इसका क्या मतलब है? बाईं ओर रहें, आगे रास्ता नहीं है वापस जाएं, दाईं ओर खड़ी खड़, ढलान है या फिर दाईं ओर रहें। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दाईं ओर रहें। देखिए दाईं रहकर वाहन चलाएं, इसका मतलब हो जाएगा दाएं में रहकर वाहन चलाएं, क्योंकि यह उन सड़कों पर प्रयोग किया जाता है जहां पर डिवाइडर नहीं होता, जहां पर डिवाइडर नहीं होता है, क्योंकि सड़क पर दोनों तरफ से वाहन आ रहे हों, तब उस केस में इस वाले सिंबल को प्रयोग किया जाता है कि दाईं ओर रहकर ही गाड़ी चलाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 65 नंबर। यहाँ पर बोल रहा है निम्नलिखित समझौतों पर सहमति पत्रों में किसके लिए कैबिनेट की मंजूरी की आवश्यकता नहीं है? किसके लिए कैबिनेट की मंजूरी की आवश्यकता आपको नहीं है? तो यहाँ से देखिए ऑप्शंस आपके पास क्या दे रखे हैं, सांस्कृतिक समझौते, विज्ञान प्रौद्योगिकी और समझौते, विदेशी सहायता समझौता। तो आपको बताना है इनमें से किसके लिए कैबिनेट की मंजूरी की आवश्यकता नहीं है।
तो यहाँ से देखिए, सांस्कृतिक समझौते और विज्ञान और प्रौद्योगिकी समझौते, इन दोनों के लिए कैबिनेट की मंजूरी की आवश्यकता नहीं है। और जो ऑप्शन सी देखिए, विदेशी सहायता समझौते, इसके लिए आपको कैबिनेट की मंजूरी की आवश्यकता पड़ेगी। तो यहाँ से देखिए ए और बी बोल रहा है नहीं है, तो कौन से नहीं है, ए और बी, इनके लिए आपको कैबिनेट की मंजूरी की आवश्यकता नहीं है। नेक्स्ट देखिए, धौलागिरी शिखर का दूसरा नाम क्या है? धौलागिरी शिखर है उसका दूसरा नाम पूछ रहा है क्या है। तो यहाँ से देखिए धौलागिरी शिखर, इसका दूसरा नाम ऑप्शंस में देखिए दक्षिणी शिखर, पश्चिमी शिखर, श्वेत शिखर या फिर परमानंद दायनी शिखर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा श्वेत शिखर, यानी कि व्हाइट माउंटेन भी इसको बोलते हैं धौलागिरी शिखर को। अगर हम लोग बात करें ये कहाँ पर है, तो ये है नेपाल में, नेपाल में है। और हिमालय, हिमालय की पर्वत श्रृंखला का एक रूप है, एक पार्ट है, एक भाग है हिमालय की पर्वत श्रृंखला का, और ये स्थित है आपका नेपाल में। इसको श्वेत पर्वत या फिर व्हाइट माउंटेन के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 67 नंबर। भारत ने वर्ष 2030 तक ओजोन परत को हानि पहुंचाने वाली एक ग्रीन हाउस गैस को समाप्त करने की योजना बनाई है, उस गैस का नाम क्या है? तो ये देखिए क्लोरोफ्लोरोकार्बन, CO2 या फिर H S C, H F C twenty three या फिर आपका सी एच फोर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा H F C twenty three, option C इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। 2030 तक, 2030 तक ओजोन परत को खत्म कर देगी। अगर इसको नहीं रोका गया, इस पर जो समाप्त नहीं किया गया, तो 2030 तक ये ओजोन परत को खत्म कर देगी। तो किसको, किसको रोकने की घोषणा बनाई गई है? तो इसको hydro H F C, H F C twenty three को, यहाँ से इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बोल रहा है कि इस्तेमाल समाप्त करने के लिए भारत ने एक वैश्विक संधि मीन माता सम्मेलन का, तो देखिए मिनी माता, मिनी माता जो रोग होता है वो किससे संबंधित है? पारा से। तो कहीं ना कहीं इसका आंसर पारा हो जाएगा, तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए जो मिनी माता संधि पर जो सितंबर 2014 में हुआ था, उस पर हस्ताक्षर किए गए थे, उसके तहत क्या था कि विश्व भर में पारे का उपयोग बंद करने का प्रस्ताव रखा गया था, इसके पारे का इस्तेमाल पर रोक लगेगी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा पारा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 69 नंबर। 69 नंबर देखिए क्या बोल रहा है, Bharat aluminium company limited Walco, Walco में से सरकार की हिस्सेदारी के विनिवेश के खिलाफ दायर जनहित याचिका का एक ऐतिहासिक जनहित याचिका मामला माना जाता है, क्योंकि इसके नतीजे हैं। देखिए जो सरकार के खिलाफ फैसला हुआ था उसको चुनौती देना, यहाँ से देखिए सरकार के खिलाफ जो फैसला हुआ था, अदालत ने यह कहा है कि सरकार के आर्थिक फैसलों को चुनौती देना अदालत के दायरे में नहीं आता है। तो जैसे देखिए वॉल्को, वॉल्को जो है वो उन्नीस सौ पैंसठ, उन्नीस सौ पैंसठ यहाँ पर वॉल्को उन्नीस सौ पैंसठ, उन्नीस सौ पैंसठ में आया था और कंपनी अधिनियम 1956 के तहत वॉल्को आया था। और ये वॉल्को जी कहाँ पर स्थित है? वॉल्को है छत्तीसगढ़ राज्य में। और इसके तहत क्या था, भारत सरकार को उपक्रम के रूप में शामिल किया गया था। वॉल्को जो है वो भारत तो 1965 में कंपनी अधिनियम 1956 के तहत भारत सरकार के उपक्रम के रूप में शामिल किया गया था। और अदालत ने यह कहा था कि सरकार का आर्थिक फैसलों की चुनौती देना अदालत के दायरे में नहीं आता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ चलते हैं। वित्तीय वर्ष 2016-17 के लिए भारत में 6 लाख प्रतिवर्ष कमाने के वाले एक वरिष्ठ वरिष्ठ नागरिक के लिए आयकर की दर क्या है? तो अगर हम लोग यहाँ बात कर लें 60 प्लस, वरिष्ठ नागरिक मतलब 60 प्लस वाले के लिए, यहाँ पर देखिए स्लॉट क्या है, तीन लाख, तीन लाख तक की आय के लिए कोई भी आपको नहीं देना है टैक्स। अगर 3 लाख से आपकी 5 लाख तक आय है तो आपको 10% देना है। अगर आपके पास 5 लाख से 10 लाख तक की आय है तो आपको 20% देना है। और अगर 10 लाख से अधिक है तो आपको 30% देना है। तो यहाँ से देखिए 60 प्लस वालों की बात हो रही है और यहाँ पर 6 लाख, तो 6 लाख देखिए 5 से 10 लाख के बीच में आ रहा है, इसका मतलब 20%। तो यहाँ से इसका सही आंसर हो जाएगा 20%, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला 71 की तरफ चलते हैं, देखते हैं क्या बोला 71। निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से कौन सा, कौन सा राज्य के नीति निर्देशक तत्व के सिद्धांत, नीति निर्देशक सिद्धांत के संबंध में सही है? तो यहाँ से देखिए दोनों ऑप्शंस पढ़ते हैं, उसके बाद बताते हैं कि क्या इसका आंसर हो सकता है। तो यहाँ से देखिए निर्देशक सिद्धांतों और मौलिक अधिकारों के बीच टकराव के मामले में निर्देशक सिद्धांत का अदालत में वर्चस्व होगा और मौलिक अधिकार असीम नहीं है, नागरिक उचित प्रतिबंधों के अधीन है, निर्देशक सिद्धांत किसी भी संवैधानिक सीमाओं के अधीन है। तो इन दोनों में देखिए अब क्या हो जा रहा है यहाँ पर, तो यहाँ से देखिए बिल्कुल सही है इसका ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर मौलिक अधिकार असीम नहीं है और नागरिक उचित प्रतिबंधों के अधीन है, निर्देशक सिद्धांत किसी भी संवैधानिक सीमाओं के अधीन है। तो यहाँ से बिल्कुल सही हो जाएगा ऑप्शन बी। ऑप्शन बी देखिए केवल केवल बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट 72 की तरफ चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा संघ द्वारा लगाया जा सकता है लेकिन राज्य सरकार द्वारा एकत्र और विनियोजित किया जा सकता है? तो आपको बताना है कि कौन सा राज्य सरकार तो संघ द्वारा लगाया जाता है लेकिन राज्य सरकार द्वारा एकत्र और विनियोजित किया जा सकता है। तो देखिए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा आपका मुद्रा शुल्क, स्टाम्प ड्यूटी। स्टाम्प ड्यूटी और स्टाम्प जो ड्यूटी होती है वो संघ द्वारा लगाई जाती है और राज्य द्वारा एकत्र और विनियोजित की जाती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजातियों के प्रशासन और नियंत्रण का प्रस्ताव भारतीय संविधान की किस अनुसूची में है? तो ये देखिए हम लोग बहुत बार इसको पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, ये आपका पांचवी, पांचवी, भारतीय संविधान की पांचवी अनुसूची में इसका वर्णन है। अनुसूचित क्षेत्रों व अनुसूचित जनजातियों के प्रशासन व नियंत्रण की जो व्यवस्था है वो आपकी पांचवी अनुसूची में इसका उल्लेख है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 74, निम्नलिखित में से कौन सी संविधान सभा की एक समिति है जो जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में आयोजित नहीं हुई थी? तो यहाँ से देखिए, अगर हम बात करें संघ शक्तियों का समिति, ये जवाहरलाल नेहरू इसके अध्यक्ष थे। राज्यों की समिति इसके भी अध्यक्ष थे, और संघ संविधान समिति इसके भी अध्यक्ष आपके जवाहरलाल नेहरू थे। जबकि संचालन समिति, संचालन समिति की अगर बात करें तो इसके अध्यक्ष थे राजेंद्र प्रसाद, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो यहाँ से सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। बोला उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को शपथ कौन दिलाता है? उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को शपथ दिलाता है राष्ट्रपति। इसका सही आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति। राष्ट्रपति अगर इनको मान लीजिए त्यागपत्र इस्तीफा देना है तो राष्ट्रपति को पत्र लिखकर अपने पद से इस्तीफा दे सकते हैं। और अगर हम लोग बात करें शपथ, शपथ का प्रावधान किस अनुसूची में है? तो शपथ जो दिए है वो तीसरी अनुसूची में शपथ का उल्लेख है संविधान की तीसरी अनुसूची में। और संसद की सिफारिश पर राष्ट्रपति द्वारा किसको हटाया जा सकता है? उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाया जा सकता है संसद की सिफारिश पर। और हटाया किसके द्वारा जाएगा? राष्ट्रपति के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दल परिवर्तन के आधार पर अयोग्यता के प्रावधान को शामिल करती दसवीं अनुसूची संविधान के किस साल जोड़ी गई थी? तो अगर बात कर रहा है जो दसवीं अनुसूची जोड़ी गई थी वो कब जोड़ी गई थी, तो ये इसको आपको बता देते हैं बावनवा, बावनवा संविधान संशोधन 1985, इसके द्वारा दसवीं अनुसूची को जोड़ा गया था। और दल दल बदल विरोधी कानून इसमें जोड़ा गया था दसवीं अनुसूची को। कब जोड़ा गया था? उन्नीस सौ पचासी, बावनवा संविधान संशोधन। मान लीजिए आज पूछा है कि कब जोड़ा गया था तो उन्नीस सौ पचासी में। ये पूछ ले कौन सा संविधान संशोधन था, तो बावनवा संविधान संशोधन था। और दल बदल किससे संबंधित है? तो दसवीं अनुसूची से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक सीमा पर निवेश जहां एक वैश्विक कंपनी किसी देश में एक स्थापित स्थानीय कंपनी को खरीदती है, इसे एक सहायता व्यापार बनाती है, तो वो क्या कहलाता है? तो वो कहलाता है अंतर्राष्ट्रीय अधिग्रहण। इसका सही आंसर हो जाएगा 77 का ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एम एस एक्सेल का फाइल एक्सटेंशन बताना है कि क्या है। तो एम एस एक्सेल का जो फाइल एक्सटेंशन है वो है एक्स एल एस एक्स। दो हज़ार सेवन जो था एम एस एक्सेल दो हज़ार सेवन, उसका फाइल एक्सटेंशन है एक्स एल एस एक्स। इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ से क्या बोल रहा है। वर्ष 2015 काले धन पर अंकुश लगाने के उद्देश्य से भारत द्वारा कौन सा अधिनियम पारित किया गया था?
काला धन और आयकर का अधिरोपण अधिनियम, मनी लॉन्ड्रिंग अधिनियम, विदेशी मुद्रा प्रबंधन अधिनियम या फिर प्रतिभूतित और वित्तीय अस्थायी आस्तियों के पुनर्निर्माण और प्रतिभूत हित प्रवर्तन अधिनियम। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, काला धन, अघोषित विदेशी आम संपत्ति और आयकर का अधिरोपण अधिनियम। ये किस पर? काले धन पर अंकुश लगाने के उद्देश्य से भारत द्वारा अधिनियम पारित किया गया था। ये किया गया था आपका ऑप्शन ए, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, एक देश का सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी किसके दौरान बढ़ जाता है और के दौरान घट जाता है? तो देखिए तेजी के दौरान, अगर जीडीपी में तेजी होगी, तेजी के दौरान बढ़ेगा सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी, तेजी के दौरान बढ़ेगा और मंदी के दौरान घटेगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, तेजी के दौरान बढ़ेगा और मंदी के दौरान घटेगा। तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। देखिए इसी तरीके से आपके 40 क्वेश्चन कंप्लीट हुए। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। अगर इस पर सही रिस्पॉन्स आया तो आगे और भी जितने भी आपके प्रीवियस ईयर हुए हैं उनकी हिंदी, मैथ्स, रीजनिंग और आपके जीएस सभी के एक एक करके आपको वीडियो प्रोवाइड कराते रहेंगे। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.